Hi guys, welcome to BHU Pathshala. मेरा नाम है ADARSH and this is part seven of GK and GS series. और BHU पाठशाला पे अगर आप पहली बार आए हैं तो BHU पाठशाला चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए और एजुकेशनल कंटेंट्स पाने के लिए एक और चैनल है हमारा यूनिवर्सिटी गुरुकुल, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को अवेल करना चाहते हैं तो जो ये नंबर है स्क्रीन पे, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। So without delaying let's start our video. And the very first question is, Vitasta किस नदी का प्राचीन नेम है? Vitasta is the ancient name of which river? तो जो ये वितास्ता है, वितास्ता झेलम नदी का पुराना नाम है। और अगर हम बात करें दूसरे ऑप्शंस की तो रावी नदी, रावी नदी का पुराना नाम है पुरुषाणी, ब्यास नदी, व्यास नदी का पुराना नाम है विपासा और गंडक नदी को सदनीरा नाम से जाना जाता था। Okay, question number two is, Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु कौन थे? Who was the political guru of Mahatma Gandhi? Options are Dadabhai Naoroji, option B is Gopal Krishna Gokhale. So option B is the right answer. Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले जी। और दूसरे ऑप्शंस के बारे में वही हम बात कर लें तो दादा भाई नौरोजी को grand old man of India, Bharat का वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता था। और ड्रेन थियोरी भी इन्होंने दी थी, भारत का इनकम सबसे पहले इन्होंने ही कैलकुलेट किया था। ऑप्शन सी के बारे में बात करें, दयानंद सरस्वती जी, इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक एक बुक की रचना की थी, एक किताब की रचना की थी जिसका नाम था सत्यार्थ प्रकाश, और इन्होंने नारा दिया था बैक टू वेदास, यानी वेदों की तरफ लौटो। और ऑप्शन डी बाल गंगाधर तिलक जी, ये एक एक्सट्रीमिस्ट रेवोल्यूशनरी थे, रेवोल्यूशनरी थे इंडिया के, और गांधी जी ने इन्होंने फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, भारतीय अशांति का जनक कहा था। Question number three is, playing it my way पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the writer of the book playing it my way? तो जो ये प्लेइंग इट माई वे है, इस किताब के लेखक सचिन तेंदुलकर हैं और ये इनकी ऑटोबायोग्राफी है। और वहीं बात करें युवराज सिंह की किताब का नाम क्या है, तो युवराज सिंह ने जो बुक लिखी है उसका नाम है the test of my life, the test, the test of my life, Yuvraj Singh की ये किताब है। और सचिन तेंदुलकर ने प्लेइंग इट माई वे लिखा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D. So moving on to the next slide and question number four is, when was project tiger launched? कब प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था? तो ये प्रोजेक्ट टाइगर था, this was launched in 1973। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था और और 1972 में wild life conservation act launch किया गया एंड 1986 में environment, environment protection act, act launch किया गया और 1969 में इसरो की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव इज़, विश्व ब्रेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? On what, on what date is world braille day celebrated? जो विश्व ब्रेल दिवस है ये 4 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है।
Question number six is Mohenjodaro के उत्खननकर्ता कौन थे? और ये ब्रेल दिवस प्रोबेबली जो लुइस ब्रेल हैं, मतलब थे, लुइस ब्रेल के जन्म दिवस पे ही इसको मनाया जाता है। इसको एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग लुइस ब्रेल को, ठीक है। Question number six is who was the excavator of Mohenjodaro? Mohenjodaro के उत्खननकर्ता कौन थे? तो मोहनजोदड़ो के उत्खननकर्ता थे रखाल दास बनर्जी। और वहीं अगर हम दूसरे ऑप्शन के बारे में बात कर लें तो जो दयाराम साहनी थे, दयाराम साहनी ये हड़प्पा के एक्सकेवेटर थे, यानी हड़प्पा के उत्खननकर्ता थे। और रंगनाथ राव लोथल के उत्खननकर्ता थे और एन जी मजुमदार चुनहोदड़ो के उत्खननकर्ता थे। Question number seven is Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? What was the main occupation of the people of Indus Valley civilization? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनका मुख्य व्यवसाय था ट्रेड, यानी व्यापार करना उनका मुख्य व्यवसाय था। Question number eight is Malati Madhav पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the writer of the book Malati Madhav? तो ये मालती माधव नामक किताब है, इसके, इसके लेखक हैं भवभूति, ठीक है। तो option A will be the right answer. और दूसरे ऑप्शन के बारे में अगर हम बात कर लें तो कालिदास के द्वारा काफ़ी पुस्तकों का लेखन किया गया और इनकी कुछ पुस्तकें हैं रघुवंशम, मालविकाग्निमित्रम, मेघदूतम, कुमार संभवम और इनकी बहुत सारी किताबें हैं। तो इनको भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। ओके, क्वेश्चन ऑप्शन सी के बारे में बात कर लेते हैं। पाणिनि, इन्होंने अष्टाध्यायी नामक किताब की रचना की थी, संस्कृत की किताब है वो, ठीक है। Question number D, option D is Visakha Dutt. Visakha Dutt ने मुद्रा राक्षस नामक किताब की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर नाइन इज भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? In 1947 the scheme of handing over the sovereign power to the Indians was known by which of the following names? जो उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों ने जब प्लान बनाया था कि अब भारत, भारतीयों को उन, उन सत्ता उनको दे दी जाएगी, इस प्लान को किस नाम से जाना गया? तो इस प्लान को माउंटबेटन प्लान के नाम से जाना गया और ये प्लान भारत में उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन इज भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में धर्म की स्वतंत्रता का उल्लेख है? Right to freedom of religion is mentioned in which article of Indian constitution? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारतीय संविधान के आर्टिकल 25 से लेकर के 28 में धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लेख है। और वहीं हम दूसरे ऑप्शन के बारे में बात करें तो आर्टिकल 14 से लेकर के 18 इसमें इक्वालिटी, इक्वालिटी डिस्कस की गई है, ओके, इक्वालिटी का वर्णन है। और आर्टिकल 19 से लेकर के 22 इसमें स्वतंत्रता यानी फ्रीडम, इसमें फ्रीडम। और आर्टिकल 23 से 24 right against exploitation. So question number 11 is NITI Aayog के अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of NITI Aayog? तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि नीति आयोग का जो चेयरमैन होता है वो भारत अपने देश का प्रधानमंत्री होता है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A which is Narendra Modi. और दूसरे ऑप्शन के बारे में हम बात कर लें तो जो ये अरविंद पनगड़िया हैं, ये जब नीति आयोग बना था, नीति आयोग एक जनवरी उन्नीस सौ, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह में बना था और इसके पहले वाइस चेयरमैन थे अरविंद पनगड़िया। और राजीव कुमार ये करंट वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के। और अमिताभ कांत जो हैं ये सीईओ हैं नीति आयोग के, अभी करंट, ये लोग करंट हैं वर्तमान समय में सीईओ हैं अमिताभ कांत और vice chairman Rajiv Kumar. Question number twelve is, Bharat की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई थी? When was India's first mineral policy announced? तो जो भारत की पहली खनिज नीति थी यह उन्नीस सौ इक्यावन में घोषित की गई। क्वेश्चन नंबर थर्टीन इज, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly matched? तो पहले चलिए चार ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है ब्राज़ील, लानोस, ये सारे घास के मैदान हैं। लानोस, डाउन्स, वेल्ड, पैम्पास, ये सब घास के मैदान हैं। South Africa, veld, Australia, downs, ये भी सही है। अर्जेंटीना, पैम्पास, ये भी सही है। जो ब्राज़ील है, ये लानोस जो है ये ब्राज़ील में नहीं पाया जाता है। जो ये लानोस है ये वेनेजुएला में और कोलंबिया में पाया जाता है। ठीक है, तो option A will be our right answer for this question. Question number fourteen is, Hirakud hydel power station किस नदी पर स्थित है? Hirakud hydel power station is located on which river? तो ये हीराकुंड हाइडल पावर स्टेशन है ये महानदी पर स्थित है। और जो हीराकुंड है ये कहाँ पे है? उड़ीसा में है। और ये भारत का सबसे लंबा बांध है। हीराकुंड जो डैम है, Hirakud, Hirakud dam is the largest dam of our country. So moving on to the next slide and question number fifteen is, पृथ्वी की निम्नलिखित में से किस परत को सियाल कहा जाता है? Which of the following layer of the earth is termed as sial? तो जो क्रस्ट होती है पृथ्वी की, crust of our earth is termed as sial, इसको सियाल कहते हैं। और इसको सियाल इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो ये क्रस्ट होता है, this mainly composed of, crust is mainly composed of silicon and aluminium. और वहीं अगर हम मेंटल की बात करें तो इसको कहा जाता है सीमा, एस I M A. और इसको ये सीमा इसलिए कहा जाता है कि this is this is this mantle is mainly composed of silica and magnesium. So option number C की बात करें, कोर, कोर को नीफे कहा जाता है। ये जो कोर है इसको नीफे भी टर्म किया जाता है, नीफे। और ये इसलिए क्योंकि मेनली इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो होते हैं निकल और फेरस होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन इज, आईसीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? Where is ICC headquartered? तो जो आईसीसी का मुख्यालय है वह वर्तमान समय में दुबई में है। पहले ये लंदन में हुआ करता था। बात करें आईसीसी की, तो आईसीसी की स्थापना हुई थी, ICC was established in nineteen o nine, यानी उन्नीस सौ नौ में आईसीसी की स्थापना हुई थी। और बात करें आईसीसी के प्रेजेंट चेयरमैन, हम कह सकते हैं प्रेजेंट चेयरमैन कौन है, तो जो चेयरमैन है आईसीसी के ग्रेग बार्कले, गिर ग्रेग बार्कले। मैं यहाँ पे एक बार लिख देता हूँ, G R E G Greg Barclay, Greg Barclay ये अभी चेयरमैन है आईसीसी के। Okay, question number 17 is किस वर्ष बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई? In which year Banaras Hindu University was established? So Banaras Hindu University was establish in 1960, 1916, 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा, जिनको महामना नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 इज ज़ैरे का आधुनिक नाम क्या है? What is the modern, modern name of Zaire? तो जो ये ज़ैरे है इसका मॉडर्न नेम यानी आधुनिक नाम ये रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो जो ये रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है इसका पूरा प्राचीन नाम ज़ैरे हुआ करता था। और सो इस, इस क्वेश्चन नंबर 18 का option number C will be the right answer for us. और क्वेश्चन नंबर 17 में ऑप्शन नंबर सी भी राइट होगा, 18 में भी सी राइट होगा। सो क्वेश्चन नंबर 19, अ, दूसरे ऑप्शन के बारे में हम बात कर लें। ऑप्शन डी इज इथियो, ऑप्शन डी इथोपिया, ये एग्जाम में ज़्यादा, ज़्यादा पूछा जाता है। तो इथोपिया का जो पुराना नाम था, इथोपिया का पुराना नाम था Abyssinia. I hope this is clear to you. Abyssinia Ethiopia का प्राचीन नाम है, ठीक है। Question number 19 is what is the main component of biogas? Biogas का मुख्य घटक क्या होता है? तो जो बायोगैस का मुख्य घटक होता है वो मीथेन होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा methane. Methane is the main constituent of biogas. और वहीं बात करें एलपीजी, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए एलपीजी का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है, तो एलपीजी का जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है वो होता है butane, butane and propane. And question number 20 is what is the main functional unit of kidney? Kidney की मुख्य कार्य इकाई क्या है? तो जो फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी यानी किडनी की कार्य इकाई क्या है, जो किडनी की कार्य इकाई होती है उसको नेफ्रॉन्स कहा जाता है। और दूसरा ऑप्शन की अगर हम बात कर लें तो जो सेल, सेल है ये फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ इसको बोलते हैं। और न्यूरॉन्स ये जानते ही होंगे नर्वस सिस्टम की फंक्शनल यूनिट है। और माइटोकॉन्ड्रिया इसको हम लोग पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, power house of the cell, mitochondria is known as power house of the cell. और क्वेश्चन नंबर 19 के बार फिर से बात कर लेते हैं, main, main component of biogas. So the main component of biogas is methane, option B will be the right answer. Okay, और अगले स्लाइड पे चल के हम लोग क्वेश्चन फॉर यू देख लेते हैं। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, राइडर कप किस खेल के साथ संबंधित है? Which, with which sport Ryder Cup is related? इस प्रश्न का उत्तर मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आप कमेंट बॉक्स में हमें देंगे। और हाँ, जो पिछले वीडियो में प्रश्न पूछा गया था कि कैंसर दिवस किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, फिर किस दिन मनाया जाता है, तो ये 4 फरवरी cancer day, I am sorry, cancer day जो होता है Cancer day this is observed on fourth of February. और इस बार जो कैंसर डे मनाया गया था उसका थीम था I am and I will, ये एंड है, okay, I am and I will. So दूसरे यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियोज़ और कंटेंट अवेल करने के लिए आप यूनिवर्सिटी गुरुकुल चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं नाम लिख देता हूँ यहाँ पे यूनिवर्सिटी गुरुकुल चैनल का, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी गुरुकुल। इस, इस चैनल पे जैसे आप लोग भारत की वेरियस यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके बारे में अपडेट, अपडेट, अपडेट प्राप्त कर सकते हैं और एजुकेशनल वीडियोज़ भी उस चैनल पे हम लोग प्रोवाइड करते हैं। So this is the end of this video, thanks for watching.